राइस पकाने का एक सरल और असदार तरीका है राइस कुकर का इस्तिमाल करना केई राइस कुकर पकाने के बाद भी राइस को गरम रखते हैं राइस कुकर पर ध्यान देते रहने की कोई जरूरत नहीं होती क्योंकि ये एक आटोमेटिक टाइमर के साथ आता है चावल की सही स्थिर्था प्राप्त करने के लिए इलेक्टरिक कुकर का उपयोग अत्यादिक लोगप्रिय हो गया है ये कुकर ये सुनिश्चित करते हैं कि आप रसोई में परिशानी मुक्त काम करेंगे और आपको भोजन की उतक्रिष्ट गुनवत्ता प्रदान होगी जो एक सामाने कुकर कभी प्राप्त नहीं कर सकेगा राइस कुकर या राइस स्टीमर एक रसोई उपकरण है जो चावल को पकाने के लिए बनाया गया है इसमें एक हीट सोर्स, एक थर्मोस्टैट और एक कुकिंग बोल होता है बाजार में राइस कुकर के विभिन प्रगार और किसमे हैं और मेक के अधार पर फंक्शन्स और स्पैसिफिकेशन्स अलग हो सकते हैं कुछ बेसिक और कुछ एडवांस्ट फंक्शन्स के साथ आते हैं राइस कुकर कैसे काम करता है एक राइस कुकर के संचालन के पीछे मूल सिध्धान्त इसके भागों में नीहित है जिसमें थर्मोस्टैट और कुकिंग बोल शामिल है ये भाग एक साथ काम करते हैं ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि चावल उबल गया है बिना जले या अधपके स्थिती में थर्मोस्टैट हर समय कुकिंग बोल के तापमान की मातरा को मापता रहता है और गर्मी को नियंतरित करने में भी मदद करता है कुकिंग बोल वे हिसा है जिसमें पानी और चावल डाले जाते हैं चावल के साथ रखा जाने वाला पानी ज्यादा तर चावल द्वारा एब्जॉब हो जाता है और इसमें से कुछ स्टीम में बदल जाता है पानी खतम होने के बाद जब टापमान बॉइलिंग पॉइंट से उपर बढ़ जाता है तो फर्मस्टे'd ट्रिप करता है जब फर्मस्टेट ट्रिप करता है तो कुकर बंद हो जाता है और चावल हो जाते हैं त्यार राइस कुकर के कुछ मॉडल्स पूरी तरह से बंध होने के बजाए वामिंग मोड में चले जाते हैं ताकि चावल पर उसे जाने तक गरम रह सके चावल अच्छी तरह बने ये इस पे निर्बर करता है कि आपने उसमें कितना पानी डाला है राइस कुकर के साथ इंस्ट्रक्शन मैनूल में आम तोर पर इसके बारे में निर्देश होते हैं राइस कुकर के फायदे राइस कुकर का उपयोग क्यों किया जाता है इसके कई कारण है वे चावल पकाने की पूरी प्रक्रिया को गती देते हैं जिससे ये उप्योग करताओं के लिए सुविदा जनक हो जाता है इनका उप्योग करना असान है और चावल पानी के अनुपात के लिए अधिक सटीक माप्रदान करते हैं वे चावल को बिना ओवरकुक या अंडरकुक किये बिना पकाते हैं राइस कुकर के कुछ मॉडल्स उप्योग करता को ब्राउन राइस और वाइट राइस सहित चावल की अन्य विभिन किसमों को पकाने की भी अनुमती देते हैं कुछ मॉडलों में चावल को गरम रखने की तारेक्षमता होती है जो चावल त्यार हो जाने के बाद भी चावल को गरम रखते हैं राइस कुकर्स को चावल पकाने के दोरान लगाता निगरानी की अवश्यक्ता नहीं होती है किसी भी अन्य उत्पाद की तरह rice cooker के भी अपने कुछ downsides है rice cooker के कुछ model चावल की कुछ किसमे जैसे brown rice प्रभावी रूप से नहीं पका पाते है कुछ model काफी बड़े और भारी होते हैं और इसके लिए रसोई में प्रयाब जगा की अवशक्ता होती है आईए अब नज़र डालते हैं कुछ लोगप्रियर राइस कुकर मॉडल्स पर मील थी मल्टी पॉट 9-in-1 प्रोग्रेमेबल एलेक्रिक कुकर लगबग 70 प्रतीशत तेजी से भोजन पकाने की अनुमती देता है ये लोगप्रियर है क्योंकि ये 9 इस्तिमाल किये जाने वाले उपकरणों का काम करता है जैसे कि प्रेशर कुकर, सलो कुकर, राइस कुकर, सौते, स्टीम कुकर, केक मेकर, करड मेकर और वार्मर ये multipot 14 preset pressure cooking programs प्रदान करता है ये 100% BPA free है और professional grade stainless steel सहित उच्चतम गुनवत्ता वाले material से बना है इसमें एक सहज LCD screen भी लगी हुई है Panasonic SR WA-10 rice cooker का उप्योग करके आप बिर्यानी और पुलाव जैसे चावल के व्यंजनों को बना सकते हैं ये स्वचलित rice cooker चावल को जल्दी से पकाता है और इसके पोशक मुल्य को भी बनाए रखता है इस cooker का anodized aluminium cooking pan गर्मी को तेजी से absorb करता है और समय को बचाता है इस प्रकार ये energy efficient साबित होता है अकार में compact होने के कारण इस electric rice cooker को असानी से आपके kitchen, platform या counter पर रखा जा सकता है ये चावल को पकाने के बाद 4 घंटे तक गरम रख सकता है यदि आप ताजे पके हुए चावल की सुगंध पसंद करते हैं तो panasonic rice cooker SRWA18 आपके लिए सही है आप इस cooker का उप्योग विभिन चावल के वेंजन जैसे की सबजी पुलाओ, नीबू चावल के साथ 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 साथे steamed चावल त्यार करने के लिए कर सकते हैं ये एक शक्तिशाली rice cooker है जो आपके चावल को पूरी तरह से पकाने के लिए 660 watt बिजली की खबत करता है इस panasonic automatic rice cooker में चावल त्यार करने में लगबग 20 मिनट लगते हैं एक बार हो जाने के बाद बिजली कट जाती है और चावल परोसने के लिए त्यार हो जाता है ये एक दो dish, separator pan, steaming basket और idli stand के साथ आता है Prestige Delight Electric Rice Cooker ना केवल चावल बलकी पूरे menu को बनाता है एक सुविदा जनक और परिशानी मुख तरीके से दलिया सूप, stew, पुलाव, इडली और स्टीम सबजियों को पकाया जा सकता है 1.8 liter शमता, 700 watt motor और auto cut off सुविदा के साथ चावल बनाना कभी भी इतना असान नहीं था इस rice cooker का करशक design आपकी रसोई को और अकरशक बना देगा इसमें एक अतिरिक cooking pan है तो आप एक में बना सकते हैं और store कर सकते हैं और फिर दूसरे का उपयोग कर सकते हैं दोनों pans aluminium से बने हैं Prestige Delight PRWO छोटा सा rice cooker है जो छोटे परिवारों के लिए एक्दम सही है आप दलिया सूप, स्ट्यू, पलाव, इडली या भाप वाली सबजियां जल्दी से बना सकते हैं Stainless Steel का ढकन गर्मी को अधिक समय तक अंदर रखने में मदद करता है और इसे तूटने से बचाता है और सबसे अच्छी बात ये है कि ये सोचलेत रूप से चावल पकाने के बाद warm mode में चला जाता है बले ही ये एक लिटर क्षमता का हो फिर भी ये 400 वाट ताप क्षमता के साथ शक्तिशाली है इन सब प्रोडक्ट्स की नवीनतम कीमत और अतिरिक जानकारी के लिए नीचे दियेगे लिंक्स पर क्लिक करें धन्यवाद खिरेफ झावल बीचे जानकारी के लिए नीचे दोने पास पमाज़र फिए का का पम्से तानकारी क कजेगे लिएत Rightsव से नीचे है